तो मनीष जी, सबसे पहले हम इस चीज को समझते हैं कि एडवांस Excel होता क्या है,
जी सर। जी।
ठीक है? क्योंकि कुछ लोगों की धारणा है कि एडवांस Excel एक अलग software है या Excel के कुछ अलग पार्ट्स है या Excel में कुछ पर्टिकुलर कुछ कुछ टूल्स है, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने कहीं भी डिक्लेयर नहीं किया है कि ये फीचर जो है ये आपका बेसिक है, ये फीचर आपका एडवांस है।
जी सर। जी। जी।
वो डिपेंड करता है हमारी और आपकी लर्निंग कैपेबिलिटी के ऊपर कि आखिर क्या हो सकता है उसका,
जी।
ठीक है।
जी सर।
अब इसके कुछ एग्जाम्पल हम आपको देना चाहेंगे ताकि आप समझ पाए कि आखिर में किस तरह की चीजें हम आपको कराने चाह रहे
हाँ जी सर।
हैं। जैसे कि एक सिंपल सी बात हम सबको बताते हैं, आपको भी बता रहे हैं कि मैंने यहाँ पे 20 टाइप किया और यहाँ पे मैंने 30 टाइप किया। अब मैं 20 को 30 के ऊपर अगर पेस्ट कर देता हूं तो 30 रिप्लेस बाय 20।
जी। जी।
लेकिन अगर मैं पेस्ट स्पेशल करता हूं और पेस्ट स्पेशल में मैंने सेलेक्ट कर लिया मल्टीप्लाई या एडिशन, तो एडिशन अब क्या होगा कि 20 और 30 के बीच में मैथमेटिकल कैलकुलेशन होगा और जो रिजल्ट है वो रिजल्ट पेस्ट होगा।
जी।
तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन हुआ और जो रिजल्ट है वो रिजल्ट क्या हुआ, पेस्ट हो गया।
जी।
मैं एक बार बताता हूँ आप कि मैंने इस बार पेस्ट स्पेशल में मल्टीप्लाई सेलेक्ट कर लिया तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये आपने सीखा बेसिक Excel को कह सकते हैं कि आपने इस चीज को सीखा कि किस ऑप्शन को कैसे इस्तेमाल करते हैं, कैसे परफॉर्म करते हैं और क्या रिजल्ट देता है, इसके बारे में आप सीखा, ठीक है।
ठीक। जी। हाँ जी सर।
अभी हो सकता है आपके लिए फिर यूजफुल ना हो या आप इसकी यूजेज ना निकाल सके, तो याद रहे या भूल जाए। अब इसी एग्जाम्पल को मैं एडवांस Excel की क्लासेस में कैसे समझाऊंगा, सो सोचिए।
नहीं।
सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि परसेंटेज का कैलकुलेशन कैसे होता है। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा 20 और परसेंट का सिंबल देके एंटर प्रेस किया तो ये देखिए 20% आ गया।
हाँ जी। जी।
मतलब कि अगर मैं 20 टाइप करके बाद में परसेंटेज लगाऊं तो 2000% होता है। Excel में 1 = 100% होता है, इसलिए आपको बाद में परसेंटेज लगाना है तो 0.20 देना होगा, मतलब कि डेसिमल में या डिवाइड बाय 100 करके देना होगा।
जी। जी।
रिजल्ट आ गया 20 सर।
ठीक है सर। जी।
अब यही प्रॉब्लम थी कि हमारे जो कलीग थे वो इंटरनेट से कहीं data निकालते थे, data दिखता परसेंटेज में था, मैं हेडिंग परसेंटेज में दे दी है, लेकिन एक्चुअल में होता क्या है, वो नंबर हो। अब इस 60 जो है उनके हिसाब से 60% है, लेकिन यहाँ 60 नंबर है। अब मैं 500 का 60% निकालना है तो 60% अगर परसेंट सिंबल में हुआ तो ठीक है, अदरवाइज इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे। अगर नहीं 60 में नंबर है, 60 नंबर है, तब तो है रिजल्ट आपका गलत आया। गलत आया तो आपको जरूरत क्या पड़ेगी, फॉर्मूले को चेंज करने की
हाँ जी। परसेंटेज लगानी। अच्छा।
या फिर इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करने की। तो मैं फॉर्मूला चेंज नहीं कर सकता, जहां इस data को मुझे रखना है अपने रिपोर्ट्स में, हम फॉर्मूला चेंज नहीं कर सकते।
ठीक है सर।
फॉर्मूला चेंज क्यों नहीं कर सकते, इसके पीछे रीजन ये है कि बहुत सारे लोगों का data आता है, तो फॉर्मूला चेंज करूंगा तो फिर उनके पास उनकी data में प्रॉब्लम हो जाएगी।
जी। ठीक है सर।
तो यहाँ हम अपने data को चेंज करते हैं, तो कैसे करें, एक एक करके अगर हम परसेंटेज का सिंबल दें इस तरह से तो दिक्कत हो जाएगी ना।
हाँ जी सर।
तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि 100% टाइप करते हैं, इसको कॉपी करते हैं, 100 टाइप करते हैं, कॉपी करके जो सीट 1 में जो चीजें बताई है ना आपको, उसी को परफॉर्म करते हैं।
हाँ जी।
राइट क्लिक, पेस्ट स्पेशल, और यहाँ पे हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। और देखिए एक क्लिक में हमारा सारा नंबर परसेंटेज में कन्वर्ट हो गया।
जी।
ठीक है,
Okay sir.
तो इस तरह की चीजें हम करते हैं,
जी।
समझे।
हाँ जी सर।
तो कहने का मतलब है कि ये सेम चीज मैंने आपको सीट 1 पे ही बताया और सेम चीज मैंने आपको सीट 2 पे ही बताया, दोनों के एग्जाम्पल में कितना फर्क हो गया सो देखिए।
हाँ जी।
अब बात करते हैं फॉर्मूला कि कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला कैसे समझाया जाता है। अब चलिए देखिए आपको फॉर्मूला समझाते हैं, एक छोटा सा फॉर्मूला आपको समझाते हैं। जैसे मेरे पास कुछ data है, B colon, E colon, F colon, G colon, इस तरह से P colon data है हमारा।
जी।
अब मुझे इसमें काउंट करना है कि B कितना बार आया है, B कितना बार आया है।
जी।
तो इसके कोई फॉर्मूला तो नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि लेन का फॉर्मूला लगाता हूँ, माइनस अगेन लेन का फॉर्मूला लगाता हूँ, इसमें सब्स्टिट्यूट देता हूँ, B को ब्लैंक से डिलीट कर देता हूँ,
हम्म,
रिजल्ट आएगा। अब आपको इसको फॉर्मूला को समझने में थोड़ी सी दिमाग लगानी पड़ेगी, थोड़ा सा माइंड का कसरत करना।
जी।
देखिए तो मेरी एडवांस Excel की क्लासेस हम जाएंगे तो हम उसको ऐसे नहीं बताएंगे। हमें क्या करना है, हमें करना है इसमें से बी कितना है काउंट करना, राइट। तो सबसे पहले मैं लेन का फॉर्मूला लगाऊंगा। लेन का फॉर्मूला क्या करता है, कंप्लीट लेंथ देता है कि कितने लेंथ हुआ। इसने लेंथ बता दिया 15, ठीक है।
जी।
फिर मैं सब्स्टिट्यूट के फॉर्मूले के माध्यम से इसमें जितने भी बी है ना उसको डिलीट कर दूंगा, डिलीट कर दूंगा। फिर वापस लेन के फॉर्मूले लगाऊंगा और मुझे इसका काउंट पता चल जाएगा। Then जब बी नहीं था माइनस, जब बी था तब उसका रिजल्ट ले लूंगा, ठीक है।
Okay sir.
अब मुझे इनको आपस में क्या करना है, इकट्ठा एक सेल पे इस तरह का फॉर्मूला चाहिए, इस तरह का अलग अलग फॉर्मूला दिक्कत होगा, हमने समझने के लिए आपको बता दिया।
हाँ जी।
अब मैं क्या करूंगा, इस फॉर्मूले को मर्ज करूंगा। जैसे कि यहाँ पे B1 है तो B1 पे गया, B1 को कॉपी किया, एस्केप किया और यहाँ B1 पे पेस्ट कर दिया। Then ये सब्स्टिट्यूट का फॉर्मूला लिया, सब्स्टिट्यूट के फॉर्मूले को कॉपी किया और यहाँ कहाँ है B2, मतलब जो जिसका एड्रेस है ना उसके एड्रेस के जगह पे उसका फॉर्मूला हम पेस्ट कर दे रहे हैं ताकि हम फॉर्मूले को आसानी से डिलीट कर सकें, ठीक है।
जी।
और धीरे धीरे फॉर्मूला हमारा मर्ज होता चला जाएगा। इससे क्या होगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने इतना लंबा फॉर्मूला लगा दिया और कट करके। अब देखिए एक एग्जाम्पल था और एक एग्जाम्पल था, दोनों में फर्क हुआ।
जी। हाँ जी।
तो सेम तरीके से हम आपको क्लासेस प्रोवाइड करेंगे। अब बात करते हैं हमारी कोर्स कंटेंट के बारे में।
जी।
देखिए मेरे पास दो तरह की क्लासेस अवेलेबल है। पहली क्लास अवेलेबल है हमारा लाइव क्लासेस, ठीक है, जो कि अभी आप जूम के साथ आप ले रहे हैं ना, लाइव क्लासेस।
हाँ जी सर। जी।
दूसरा है हमारा वीडियो क्लासेस,
जी।
ठीक है। तो वीडियो क्लासेस पर जाते हैं तो वीडियो क्लासेस में क्या होगा कि आपको वीडियो क्लासेस में आपको मेरे जो कोर्सेज है ना स्टोर में आपको दिखेंगे वीडियो के फॉर्मेट में,
जी सर। जी।
ठीक है। तो वीडियो फॉर्मेट में क्लासेस दिख गया, जैसे कि आप एडवांस Excel विद फॉर्मूले की बात करें जो कि यहाँ दिख रहा है, इसमें हर क्लासेस रिकॉर्डेड बेस पे अवेलेबल है।
ठीक है।
अच्छा जी। जी सर।
हाँ, सीक्वेंस है, जैसे file menu bar, home menu bar, insert menu bar, और उसमें इसके फॉर्मूले के साथ साथ और उसकी फाइल्स भी है। जैसे पिवट टेबल की बात करें तो पिवट टेबल की फाइल जिप फोल्डर में इसकी फाइल भी अवेलेबल है, और साथ में इसके टेस्ट वगैरह भी होते हैं और इस पे टेलीफोनिक सपोर्ट भी मिलता है।
जी।
कभी प्रॉब्लम हुई तो दिन में एक आध बार कॉल करके मुझसे बातचीत कर सकते हैं। ठीक है,
जी। Okay sir.
अब बात करते हैं लाइव क्लासेस की। तो लाइव क्लासेस जो है, अभी जैसे जूम के साथ आप ले रहे हैं ना, ये हमारा लाइव क्लासेस, ठीक है।
जी।
तो इसमें जो एडवांस Excel विद फॉर्मूला आप यहाँ देख रहे हैं ना, इसकी हम बात करते हैं।
ठीक है सर।
इस फॉर्मूले में आपको जो है complete basic to advance level है, ठीक है। और इसमें हम कई सारे टॉपिक कवर करते हैं। I think इसका पीडीएफ मैंने आपको भेजा था, राइट?
हाँ जी।
तो ये पीडीएफ फाइल यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आप। ये 1 से 3 लोगों का बैच होता है, मंडे टू फ्राइडे 1 घंटे की क्लासेस होती है।
अच्छा जी।
35 से 45 घंटे का कोर्स है, मतलब कि तकरीबन 1.5 से 2 महीना आपको लग जाएगा करने में।
जी।
इसमें आपको जो है कंप्लीट Excel सॉल्यूशंस है, जिसमें हम आपको लेटेस्ट Excel सिखाएंगे, more than 300 formula, array formula, data connectivity, power query, ये सब चीज इसके अंदर में अवेलेबल है,
हम्म। जी।
ठीक है। साथ में हर क्लास की रिकॉर्डिंग मिलेगी, नोट्स मिलेगा, पीडीएफ बुक्स मिलेगा, आर्टिकल मिलेगा, और यहाँ पे रीज्वाइनिंग आपको Free है। जैसे कि कभी आपको ऐसा लगा 6 6 महीने सालों बाद कि मैं चीजें भूल गया हूँ, थोड़ा सा ब्रशअप करना है, तो आप कर सकते हैं,
जी।
ठीक है।
ठीक है सर।
तो अब बात करते हैं टाइमिंग की, कि टाइमिंग कौन सा चाहिए आपको।